नश्कार दोस्तों, ये वीडियो editorial compilation for mains का part है, आप paper wise और topic wise, editorial के articles की वीडियो को देख सकते हो, playlist में जाके, discussion स्टार्ट करने से पहले थोड़ी शी information, courses के बारे में, आप video.onlyis.in पर जाके, जिसका link नीचे description box में है, ये सारे courses जोइन कर सकते हो, political science course, current effect asseries, mains poster program, और अगर आपक session start करते हैं, next article 16th लोक्षबा से समन्दित है, आप JS paper 2 के, इस topic से article को relate कर सकते हो, क्या context है, हालखी में लोक्षबा का session खतम हुआ, और ये 16th लोक्षबा का आखरी session था, अगर हम analyze करें, कि 16th लोक्षबा ने किस परकार से perform किया है, 16th लोक्षबा ने काम किया 1615 गंटे, ये 40 परसेंट कम है, maximum full-time parliament की working का, यानि काइदे से 40% और ज्यादा काम करना चाहिए था, 16th लोक्षबा को, और 16th लोक्षबा, देखो बैठी, 321 दिन, जबकि previous जो लोक्षबास थी, जिन्होंने 5 साल का कारेकाल पूरा किया, वो average तोर पर 468 डेज, यानि 468 दिनों तक बैठी, यानि working hours के हिसाम से भी, और दिनों के हिसाम से भी, 16th लोक्षबा की जो performance है, वो ज़्यादा अच्छी नहीं रही, वैसे तो देखो, कोई extreme incident नहीं हुआ, 16th लोक्षबा में, जैसे 15th लोक्षबा में, एक MP के द्वारा, paper spray का इस्तमाल किया गया था, लेकिन 16th लोक्षबा म MPs ने rule बहुत थोड़े, parliament को भार-बार disrupt किया गया, और colleagues को बोलने से रोका गया, question hour की हम बात करें, तो लोक्षबा का almost 33% जो question hour का समय है, वो खराब हो गया, और राज्यास बाका almost 60% जो question hour का समय है, वो खराब हो गया, तो consequence इसका ये हुआ, कि almost 18% जो start question है, उनका reply मिल गय start question देखो वो questions होते हैं, जिसका oral reply देना पड़ता है सरकार को parliament के अंदर, और supplementary question भी पूछे जा सकते है, start question में, तो सिरफ 18% जो start questions है, उनका ही reply आप आया सरकार की तरफ से parliament में, एक खराब चीज 16th लोक्षबा में ये भी रही, एक तरफ जहां लोक्षबा में speaker ने no confidence motion को accept नहीं किया, ये कहते हुए, कि जो members हैं, वो ठीक से behave नहीं कर रही है, इस वज़े से members की जो गिंती है, वो करना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि देखो no confidence motion तभी accept होता है, अगर कम से कम 50 MPs उस motion का समर्थन करते हैं, लेकिन speaker ने कहा कि, जो members हैं, वो ठीक से behave नहीं कर रही है, इस वज़े से members की गिंती कर पाना मुश्किल हो रहा है, लेकिन इसी situation में, बजट को pass कर दिया जाता है, तो ये कहीं न कहीं गलत है, ऐसी ही चीज 15th लोक्षबा में भी देखने को मिली थी, जब speaker ने ये कहा था, no confidence motion को accept करना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि member of parliament ठीक से behave नही देखने को मिली, काफी सारे बिल को money bill के तोर पे pass करवाया गया, देखो, money bill को राज्यस्बा में pass करवाने के आउसकता नहीं होती, अगर कोई bill money bill होता है, तो उसे सिरफ लोक्षबा में pass करवाने के आउसकता होती है, और राज्यस्बा का role सिरफ recommendation वाला होता है, ये ऐसे bill, for example, अधार कार्ड से समंदित bill था, अब देखो, ये bill कते ही money bill नहीं है, money bill वो bill होते हैं, जिसमें कोई ऐसा provision हो, tax से समंदित, या फिर government की spending से समंदित, वो bill होते है money bill, लेकिन अधार कार्ड से समंदित bill जो था, वो money bill नहीं था, लेकिन government ने इसे money bill के तोर पे pass पाया, तो ये parliamentary conventions के लिए कहीं ना कहीं, अच्छी बात नहीं है, ये मामला Supreme Court के पास भी पहुंचा, और Supreme Court ने इसे जायज ठराया, इसमें गल्ती नहीं निकाली, और कुछ और भी examples दिये गए हैं, जैसे 2015 में, financial bill 2015, ये commodity exchange और security and exchange board of India को merge करने से समंदित था, इस bill को भी as a money bill पास करवाए गया, लेकिन ये जो merging थी, ये कहीं से भी money bill नहीं है, दूसरा, financial bill 2016, इस bill में, Foreign Contribution Regulation Act में amendment किया गया, लेकिन ये भी कहीं से भी money bill नहीं है, उसके बाद 2017 में, financial bill 2017, इसमें तो देखो काफी साई चीज़े की गई थी, जो 19 quasi judicial bodies हैं, उनके composition को change किया गया, काफी सारे, जो quasi judicial body हैं, उनको merge कर दिया गया, कुछ नई bodies बनाई गई, तो इसको भी as a money bill पास करवाए गया, ये भी गलत था, क्योंकि ये भी कहीं से भी money bill नहीं था, तो ये चीज़ गलत है, अगर ruling party की राज्यस रभा में majority नहीं है, तो उस bill को आप money bill के तोर पे पास करवादो, तो ये तो देखो democracy का मजाक उडाने जैसे चीज़ है, सविधान की values के against है, parliamentary conventions के against है ये चीज़, राइटर का कहना है, anti-defection लाग को देखो फिर से review करने क्या आउ सकता है, होता क्या है, अगर किसी political party के दवरा, for example, BJP के 280 MPs है लोक्सबा में, और किसी एहम bill पर voting होनी है, तो अगर वीप जारी कर दिया जाता है BJP के दवरा, अपने MPs को कि आप इस bill के पक्स में ही vote कीजिए, अगर इस वीप के खिलाफ BJP का कोई MP जाके vote देता है, तो उस MP की सदस्ता चली जाएगी, anti-defection लाग के according, तो होता क्या है इससे देखो, पार्लियमेंट में जो MPs हैं, अपना individual pucks सामने नहीं रख पाते हैं, 280 के 280 जो BJP के MPs हैं, कुछ MP तो ऐसे भी होंगे, जिनका जो view है, वो bill के खिलाफ होगा, लेकिन वो bill के खिलाफ vote नहीं देशकेंगे, क्योंकि अगर वो bill के खिलाफ जाके vote देंगे, तो ये देखो, डेमोक्रेसी के अगेंस्ट हैं, तो एंटी डिफेक्शन, लाग ओफिर से रिव्यू करने के आउ सकता है, इवन कोईलेशन भी जब होता है, सत्ता में, तो भी जो अलाय दल होते हैं, फॉर एक्जामपल अभी BJP के साथ सीव सेना है, तो सीव सेना के MPs का भी त हैं, उनकी भी नहीं चलेगी, तो कुछी लोगों की मर्जी चलती है, कौन सा बिल पास होना है, कौन सा बिल पास नहीं होना है, होना ये चाहिए, कि लोग सभा में तो देखो, 545 से रिपर्जेंटेडिव्स हैं, सब की चलनी चाहिए न, इंडिविजूल MP के जो व्यूज ह हैं, उनकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है, जिम्यदारी उनकी बहुत है, जनता ने उनको चुना है, वो जनता के प्रती अकाउंटेबल हैं, लेकिन उनकी आवाज को कोई सुनने वाला नहीं है पालियमेंट में, इस वज़े से एंटी डिफेक्शन ला को रिव्यू करने की आ हो सकता है, लास्ट में बोला जाता है कि कुछ अच्छे बिल्स पास हुए हैं, उनका मेंसन करना बहुत ज़रूरी है, जैसे जी एस्टी, बैंकरप्सी कोर्ड, आयम एक्ट, जुनाइल जस्टिस एक्ट, और कई सारे नए बिल्स पास हुए और एक्ट बने, जैसे ट्रीट बनी और लिकिजिस को कम करने के लिए कई एक्ट बने, प्रिवेंशन ओफ करप्शन एक्ट में एमेंडमेंट किया गया, और वो फुजिटिव्स यानि एकोनमिक ओफेंडर्स जो हमारे देश से गवन करके भाग गए हैं, उनकी प्रोपर्टी को अटेच किया जाएगा, ऐ अधार एक्ट पास हुआ, तो कहने का एसेंस यह है, हालांकि काफी सारी कमिया रही 16th लोग सबा में, लेकिन बहुत सारे अच्छे बिल भी पास हुए, तो ये पुरा आठ कल हमने डिसकस किया, 16th लोग सबा के बारे में चलते हैं आगे, कोशन देख लिजी जो आपको अट बहार लाने के लिए, 250 वर्ट में आपको इस कोशन का आंसर देना है, चलते हैं, तो इस डिसकेशन में फिलाल इतना ही है, थैंक यू, थैंक यू बेरी मच फो डिसकेशन,